रन्थम्बोर में गूजी किलकारी यह टाइटल तो आपने किसी भी न्यू चैनल में देख लिया होगा। जी हाँ बिल्कुल सही है रन्थम्बोर की एक बागिन ने दिये दो शावकों को जनम। वीडियो देखते हैं कौन सी वह बागिन है जिसने दो शावकों को जनम दिया। वन विवाक के अधिकारियों के अनुसार बागिन टी-94 ने दिया दो शावकों को जनम। आपने देखी है रन्थम्बोर में टी-94 या नहीं अगर नहीं देखी है तो कमेंट करके जरूर बताएं और मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि उस बागिन को आपने रन्थम्बोर में अभी तक क्यों नहीं देखी है। रन्थम्बोर की बागिन टी-94 ने पहली बार दो शावकों को जनम दिया है और यह फोरेज डिपार्टमेंट के केमरा ट्रेप में ट्रेप हुए हैं। यह बागिन रन्थम्बोर के खंडार रेंज के जेल कोहे छेतर में घूम रही है। यह एरिया एक नोन टूरिस्ट एरिया है। इसलिए आज तक आपने इस टाइग्रेस को नहीं देखा है। आपने ही नहीं मैंने भी अभी तक नहीं देखा है। वन विवाग अधिकारियों के अनुसार बागिन T-94 की उम्र चार वर्स की बताए गई है। और इस बागिन ने पहली बार दो शावकों को जनम दिया है। जो की फोटो के माद्यम से आप इस वीडियो में देख रहे हैं। बागिन T-94 फेमस बागिन कसना T-19 की ग्राण डोटर है। और बागिन T-94 की मा T-63 है। टाइगरेस T-63 ने पहली बार दो शावकों को जनम दिया था। जो दो शावक रंथंबोर में T-93 और T-94 के नाम से फेमस हुए। तो यही थी नोन टूरिस्ट T-94 की छोटी सी इंफोर्मेशन। तो आपको हमारे द्वारा दी गई इंफोर्मेशन कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर। चैनल को सबस्क्राइब भी करना ना बुले। थैंक्स फोर वाचिंग।